नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं आलोक मंगल स्वागत करता हूं आपका Placement Cell India की दुनिया में। बच्चों, उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, हमारा चैनल आपके लिए लेकर के आता है रोज नई नई वैकेंसी। तो बच्चों, हम कवर करते हैं हर फील्ड की वैकेंसी, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब हो, प्राइवेट जॉब हो, पब्लिक सेक्टर की जॉब हो, टेक्निकल की जॉब हो, नॉन टेक्निकल की जॉब हो, आईटीआई पास स्टूडेंट्स की जॉब हो, डिप्लोमा होल्डर्स की जॉब हो, बीटेक होल्डर्स की जॉब हो। इसके अलावा फाइनेंस से रिलेटेड जॉब है, जो बच्चे हमारे फाइनेंस से पढ़ाई किए हुए हैं, एमबीए वगैरह, उनके लिए भी हम जॉब्स लेकर के आते हैं। रेलवे सेक्टर की जॉब लेकर के आते हैं, बैंक सेक्टर की जॉब लेकर के आते हैं। तो बच्चों, आज मैं आप सबके लिए लेकर के आया हूं गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब, फील्ड ऑफिसर की जॉब है। इस जॉब के बारे में हम डिटेल में बात करें उससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन बटन दबा दें, ठीक है, ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें आपसे उसका नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए। अगर आप कोई नोटिफिकेशन मिस करते हैं तो आप मिस करते हैं एक सुनहरी जॉब प्राप्त करने का सुनहरा मौका। बच्चों, मैं आपको बता दूं, जो जॉब मैं आज आपके लिए लेकर के आया हूं वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की जॉब है। इसके लिए किसी भी रिटन एग्जाम का कंडक्शन नहीं हो रहा है। तो चलिए बच्चों, अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए मैं सीधे बात करता हूं किस सेक्टर की जॉब है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। चलिए बच्चों।
तो बच्चों, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये जॉब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से है। बच्चों, cabinet secretariat deputy field officer recruitment की जॉब है। टोटल पोस्ट है इसके लिए 160, ठीक है। एज लिमिट की बात करें तो इसके लिए आपकी मैक्सिमम एज 30 साल होनी चाहिए, उससे अधिक नहीं होनी चाहिए। लेकिन जो बच्चे हमारे एस सी, एस टी या ओबीसी कैटेगरी में आते हैं उनको एज में रिलैक्सेशन मिलने वाला है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत है नहीं। तो चलिए बच्चों, अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बच्चों, अगर ट्रेड की बात करें तो जिन बच्चों का सब्जेक्ट कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है वो बच्चे इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जिन बच्चों का ट्रेड इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है वो बच्चे भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैं बता दूं आप, कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की टोटल है 80 पोस्ट, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन की है 80 पोस्ट। तो इस हिसाब से टोटल पोस्ट हो जाती हैं 160। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की जॉब है, इसके लिए किसी भी तरह का रिटन एग्जाम नहीं लिया जा रहा है, ठीक है। बात करें प्लेस ऑफ इंटरव्यू की, तो इंटरव्यू के जो सेंटर हैं वो आपके चेन्नई, गुरुग्राम, गुवाहाटी, जम्मू, जोधपुर, कोलकाता, लखनऊ और मुंबई में होने वाले हैं। मैं बता दूं बच्चों, इस फॉर्म को आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है। बच्चों, अगर बात करें क्वालिफिकेशन की, तो इन जॉब में अप्लाई करने के लिए आपका बीटेक होना ज़रूरी है, साथ ही साथ आपका गेट पास आउट होना ज़रूरी है। चूँकि सिलेक्शन मेरिट बेस होना है तो आपके बीटेक में जितने मार्क्स होंगे और जितने आपने गेट में मार्क्स प्राप्त किए होंगे उस हिसाब से आप शॉर्ट लिस्टेड होंगे। बच्चों, मैं आपको बता दूं किस एड्रेस पे आपको ये अपना ऑफलाइन फॉर्म भर के भेजना है, तो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये एड्रेस है post bag number zero zero one, Lodhi road, head post office, New Delhi ग्यारह जीरो जीरो तीन। बच्चों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये फॉर्म का प्रोफार्मा है जो कि नोटिफिकेशन के साथ अटैच्ड है। इस नोटिफिकेशन को मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप इस नोटिफिकेशन के लिंक को डाउनलोड कर लीजिएगा, फॉर्म आपको मिल जाएगा। इसी फॉर्म में आपको अपनी सारी डिटेल भर के भेजनी है। इसके अलावा जो बच्चे कास्ट का बेनिफिट प्राप्त करना चाहते हैं उनका भी फॉर्मेट इसमें पड़ा हुआ है, तो आप लोग भी भर के इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बच्चों, सुनहरा मौका है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको दे रही है फील्ड ऑफिसर की जॉब। कोई भी रिटन एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की जॉब है। इसको आप जल्दी से जल्दी अप्लाई करें। ये सुनहरा मौका आपके हाथ से जाने ना पाए। उम्मीद करता हूं बच्चों आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। मेरी बेस्ट विशेष आप सभी के साथ हैं। मैं आलोक मंगल आप सभी से विदा लेता हूं। मिलूंगा किसी और वीडियो में कुछ और जॉब्स के नोटिफिकेशन के साथ। आप सभी अपना ख्याल रखें। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।